फाइनल दोस्तों शाहरूख खान की फिल्म किंग को लेकर बड़ी खबर सामने आई है, शाहरूख खान के साथ अभिशेक बच्चन ने किम फिल्म को जॉइन कर लिया है, फिल्हाल की खबरों की माने तो शाहरूख और अभिशेक की जबरदस्त फाइट देखने को मिलेगी, वही सुहाना खान भी इस फिल्म में होगी, वही दोस्तों किंग फिल्म को सिधार्थ आनंद और सुजोई घोश डायरेक्ट कर रहे हैं, शाहरुख खान इस फिल्म के लिए काफी सीरियस नजर आ रहे हैं, अगले साल आपको दो बड़ी फिल्में शाहरुख की देखने को मिल दूसरी तरफ शाहरुख लोकेश कनगराज के साथ भी फिल्म बनाने वाले हैं, एक इंतरव्यू में शाहरुख खान कहते हैं कि वो इस बार बहुत बड़ी फिल्म लेकर आ रही हैं, जो सब के होश उडा देगी, और अब इसके बाद वह अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट में लग गए हैं, फिल्हाल की अपडेट के मुताबिक किंग खान इस बात से बेहत खुश हैं कि उनका साल कैसा गुजरा, क्योंकि उनकी मेहंत अच्छी रही और फिल्में बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा रही हैं, खबरों की माने तो शाहरुख खान साल 2024 के अगले महीने मे तीन फिल्मों की अनाउस्मेंट कर सकते हैं, उन्होंने कहा इंडस्ट्री में हर कोई उनके अगले प्रोजेक्ट के बारे में जानने के लिए एकसाइटेड है, लेकिन SR के किसी भी फिल्म को चुनने में कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे, पहले स्क्रिप्ट पढ़ेंगे फिर चीजें आगे बढ़ेंगी, वही आपकी जानकरी के लिए बता दे कि शाहरूख किसी बड़े डायरेक्टर के साथ काम करने वाले हैं, और उनकी आने वाले समय में काफी एक्शन फिल्में देखने को मिलेगी, शाहरूख हमेशा अपनी ओडियंस के लिए कुछ नया ल लेकर आते हैं और इस बार भी वो बड़ा प्रोजेक्ट लेकर आ रही हैं, अगर वायारेफ अपनी धूम फिल्म को बताएंगे तो उसके अंदर शाहरूख को लेंगे और वही साउथ के कुछ बड़े डायरेक्टर भी शाहरूख हान के साथ काम करने वाले हैं,